Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel I Q students point. Guys, जैसा कि आपको पता है कि मैंने आपकी पॉलिटिकल की जो क्लास है वो कंटिन्यू कर दी थी। सो, हमने फर्स्ट क्लास के अंदर पढ़ा था कि राजनीति क्या है और बाकी सारी चीज़ें, एंड लास्ट में उसमें हमने पढ़ा था, क्या पढ़ा था कि सिद्धांत क्या होते हैं। ठीक है, तो आज की क्लास जो हम कंटिन्यू करेंगे वो सिद्धांत से ही करेंगे, क्योंकि सिद्धांत हो सकता है आपने लास्ट टाइम नहीं अच्छे से समझा हो, तो उसको समझ के फिर आगे का हम political theory, राजनीतिक सिद्धांत क्या है, जो मेन हमारी यूनिट है, उसको स्टार्ट करेंगे। ठीक है, अगर आप लोगों ने इससे पहले वाली क्लास नहीं अटेंड की थी तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से जाके उस क्लास को अटेंड कर लीजिए। साथ ही साथ में Telegram Channel भी आपको प्रोवाइड किया गया है। 1st year के स्टूडेंट्स के लिए स्पेशली एक सेपरेट चैनल एंड ग्रुप्स बनाए गए हैं, आप उनको भी ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट, सो हम एक बार अगेन देखते हैं कि सिद्धांत का अर्थ। पॉल्सवी बोलते हैं कि वैज्ञानिक सिद्धांत सामान्यकरणों के निगमात्मक जाल के रूप में, जिससे ज्ञात घटनाओं के कथित पर कतिपय प्रकारों की व्याख्या अथवा पूर्व कथन संभव हो। ठीक है, कि मतलब सीधी सीधी बात की कोऑर्डिनेशन वाली बात इन्होंने बताई थी। ठीक है, काइडस क्या बोलते हैं कि सिद्धांत संभव सभ्य मानव जाति, क्या है, सभ्य मानव जाति की प्रगति का आवश्यक उपकरण है। यह सॉरी सभ्य मानव जाति का ये एक उपकरण माना जाता है, मीन्स एक एलिमेंट माना जाता है, और ये यथार्थ का प्रतीकात्मक प्रतिनिधित्व भी करता है, कि मतलब उसको रिप्रेजेंटेटिव भी एक तरीके से माना जा सकता है। कार्ल पॉपर ने बोला कि सिद्धांत एक प्रकार का जाल है जिससे जगत को पकड़ा जा सकता है ताकि उसको समझा जा सके। ठीक है, किसी भी चीज़ को पकड़कर अच्छे से समझने में ही उस पर थ्योरी लिखी जा सकती है। अब आगे ये है कि सिद्धांत एक अनुभव परक व्यवस्था के प्रारूप की अपने मन की आग पर बनाई गई रचना है। थ्योरी, आप किसी भी चीज़ की थ्योरी लिखोगे वो अपने पर्सपेक्टिव से, अपने नज़रिए से, अपनी ही आँख से देखने वाले नज़रिए पर डिपेंड होकर उसको लिखोगे, इसलिए कार्ल पॉपर ने ये वाली बात बोली है। अब आता है हमारा राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ और स्वरूप। ठीक है, राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ, राज सिद्धांत अंग्रेजी भाषा का थ्योरी शब्द का हिंदी रूपांतरण है। ठीक है, अंग्रेजी में थ्योरी बोलते हैं और हिंदी में अगर इसको ट्रांसफ़र किया गया तो इसको हमने सिद्धांत बोलना शुरू करा। थ्योरी शब्द ग्रीक भाषा के थियोरिया से लिया गया है, जिसका अर्थ है समझने की दृष्टि से चिंतनावस्था में प्राप्त व सुकेंद्रित मानसिक दृष्टि जो संबंधित वस्तु व विषय के अस्तित्व और कारणों को प्रकट करती है। मतलब समझने के पर्सपेक्टिव से वो चिंता व्यवस्था कि यार मुझे अब ये समझना है, मुझे इसकी चिंता हो रही है, मुझे इसकी फिक्र है, वो वो चीज़ पाने के लिए एक मानसिक दृष्टि है जो सभी संबंधित वस्तुओं, टॉपिक्स, इन सभी से रिलेटिव जो चीज़ें होती हैं उनकी रियलिटी को और उनकी वजहों को, उनके कारणों को सामने हमें बताती है।
ठीक है, ये था हमारा राजनीतिक सिद्धांत का अर्थ। अब आ जाते हैं हम राजनीतिक सिद्धांत के कुछ परिभाषाएँ। आर्नोल्ड ब्रेस्ट बोलते हैं कि सिद्धांत किसी ऐसे प्रस्तावना और उन प्रस्तावों का सेट है जिसका निर्माण विषय सामग्री के संदर्भ में अपर्यवेक्षित और अप्रगट अंतर संबंधों या किसी वस्तु की व्याख्या करने के लिए किया जाता है। ठीक है, जो हमारे ब्रेस्ट हैं वो ये बोल रहे हैं कि सिद्धांत थ्योरी किसी ऐसी ऐसे प्रपोजल का या फिर उन चीज़ों का एक सेट माना जाता है जिनका निर्माण टॉपिक्स या सामग्री के साथ में रहकर और उसके अंतर को बताने के लिए उसको यूज़ किया जाता है। ठीक है, कि मैंने आपको कोई टॉपिक दे दिया कि आप स्टूडेंट्स हो मेरे और मैंने आपको टॉपिक दिया, आपने क्या करा उसको मैंने कहा कि थ्योरी में लिखो। ठीक है, अब थ्योरी में लिखने बैठे तो पहले आप टॉपिक देखोगे, टॉपिक को फिर एनालाइज करोगे, उसके बाद कि उस टॉपिक के अंदर क्या-क्या बातें आ सकती हैं उसको अपने पर्सपेक्टिव से लिखोगे। ठीक है, एंड्रयू हेकर बोलते हैं कि एक प्राचीन, एक प्राचीन संदर्भ में इसका अर्थ राजनीतिक विचारों के इतिहास से है। मतलब पर्स, जो हमारे ट्रेडिशनली तौर पे, पुराने तौर पे देखा जाए तो राजनीति का मीनिंग राजनीतिक विचारों के इतिहास से माना जाता है। और दूसरे हम अगर देखें आधुनिक राजनीतिक विचारधारा के पर्सपेक्टिव से तो राजनीति व्यवहार या यथार्थ और व्यवस्थित अध्ययन है। ठीक है, मतलब कि प्राचीन संदर्भ में राजनीतिक जो है वो विचारों के इतिहास से मानी जाती है और दूसरे में कि आधुनिक राजनीतिक जो मॉडर्न टाइम की पॉलिटिक्स है उसके अंदर राजनीति व्यवहार का यथार्थ और व्यवस्थित अध्ययन किया जाता है। कि इसको हम अलग-अलग तरीके से जानने के लिए मॉडर्न टाइम में और ट्रेडिशनल टाइम में दोनों में अच्छे से देख चुके हैं। ठीक है, कुछ डेफिनेशंस और हैं जो मैं आपको बता देती हूँ, लिखी नहीं है मैंने क्योंकि हो सकता है आपकी बुक में किसी और की डेफिनेशन हो तो बच्चे हमेशा कंफ्यूज हो जाते हैं। आप ये डेफिनेशंस लिखना चाहो लिख लो, नहीं लिखना चाहो तो कोई इशू नहीं है, आप उसको अवॉइड कर दो, अपनी बुक से डेफिनेशंस लिख लो। ठीक है, दूसरे तीसरे हमारे फिलोसफर हैं पॉलिस्वी। पॉलिस्वी जिसने सिद्धांत की भी जो हमारी थी थ्योरी वो डेफिनेशन वो दी थी। पॉलिस्वी बोलते हैं कि वैज्ञानिक सिद्धांत सामान्यीकरण के निगमनात्मक जाल के रूप में जिससे ज्ञात घटनाओं के कतिपय प्रकारों की व्याख्या और पूर्व कथन किया जा सकता है। ठीक है, साइंटिफिक पर्सपेक्टिव में कोऑर्डिनेशन अब ये मांग रहे हैं, पहले इन्होंने साइंटिफिक पर्सपेक्टिव में कोऑर्डिनेशन नहीं माना था। चौथे जो हमारे फिलोसफर हैं वो हैं कोहेन। कोहेन बोलते हैं कि सिद्धांत शब्द एक खाली चेक के समान होता है जिसका संभावित मूल उपयोगिता करता और उपयोग पर निर्भर होता है। वही वाली बात कि मैंने आपको कहा कि भाई इसके सिद्धांत लिखो, इसकी थ्योरी लिखो, मैंने आपको खाली पेज दिया, अब वो उसको यूज़ करने वाले के उपयोगिता करते के पर निर्भर है कि वो उसके अंदर क्या लिखता है, क्या भरता है, क्या नहीं भरता है। ठीक है, I hope आपको इसकी डेफिनेशंस अच्छे से समझ आ गई हो। अब हम टाइम वेस्ट करे बगैर आगे बढ़ते हैं।
उससे पहले डेविड ईस्टन की और सुन लो, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। डेविड ईस्टन और ये जो कुछ फिलोसफर्स हैं, ये गिने चुने मैंने नाम इसलिए रखे हैं क्योंकि इनके नाम आपको थर्ड ईयर तक रेगुलर पढ़ने हैं। ठीक है, डेविड ईस्टन बोलते हैं कि सिद्धांत समवर्गी की अनुभाविक संगीतापूर्ण लिए हुए एक ऐसा तर्कपूर्ण एकीकृत सेट है। बहुत ही मुश्किल हिंदी है, इसको इजी करते हैं। उन्होंने बोला कि सिद्धांत समवर्गी की अनुभाविक संगीतापूर्ण लिए हुए, कि मतलब उन्होंने बोला कि एक तरीके से हमारे बिहेवियर के तौर पे देखा जाए, बिहेवियर लिए हुए ऐसे तर्क, ऐसे पर्सपेक्टिव को एक साथ लेकर चलता है जिसकी मदद से राजनीतिक जीवन का विश्लेषण एक राजनीतिक व्यवहार और व्यवस्था के रूप में किया जाना संभव है, जिसकी हेल्प से पॉलिटिकल लाइफ जो है उसको एनालाइज किया जाना और उसके बिहेवियर को जानना बहुत ज़्यादा इजी हो जाता है। ठीक है, अब आते हैं राजनीतिक सिद्धांत की प्रकृति, नेचर ऑफ political theory. ठीक है, नेचर ऑफ political theory के हो सकता है आपके <clears throat> बुक में कोई और से जो है पॉइंट्स लिखे हुए हों, लेकिन मैंने आपके वो पॉइंट्स रखे हैं जो आपके बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। आपकी बुक में कोई और पॉइंट है तो आप मुझे वो शो भी कर सकते हैं, उसका फ़ोटो क्लिक करके भेज सकते हैं। Telegram Channel ज्वाइन करके वहाँ पर Main Channel पर ही तीन जो हमारे मेन है, राहुल सर, प्रीति मैम और मैं, तीनों के ही नेम स्टार्टिंग में शो हो जाएंगे। वहाँ से आप जाकर आईडी लेकर हमें चैट पर भेज सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट, तो आप मुझे एक बार दिखा देना अगर आपको कोई कन्फ्यूजन हो तो, अदरवाइज़ अपनी बुक से लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है। देखो, राजनीतिक सिद्धांत प्रकृति जो होती है ना, वो हिस्टोरिकल बेस पे, फिलोसफिकल बेस पे और साइंस के बेस पर देखी जाती है। ठीक है, और भी और भी पर्सपेक्टिव रखे गए हैं, लेकिन ये जो तीन मेन होते हैं ना, इनको कोऑर्डिनेट करने के बाद ही, इन तीनों को आपसी में मिलाने के बाद ही इसके बारे में पता लगता है। ये कोई संकीर्ण प्रकृति वाली अवधारणा बिल्कुल भी नहीं है। इन्होंने कहा कि भाई इसको बिल्कुल नॉर्मली मत लो, ये बहुत ज़्यादा अच्छी और <clears throat> इम्पॉर्टेंट धारणा मानी जाती है। इसमें कई विषयों का व्यापक समावेश है, विभिन्न विषयों के रूप में राजनीतिक सिद्धांत की निम्न प्रकृति है। मतलब वही वाली बात कि इसमें बहुत सारे टॉपिक्स का, बहुत सारे टॉपिक्स का कोऑर्डिनेशन है, लेकिन कुछ निम्नलिखित टॉपिक्स दिए गए हैं, उनको आप जान लो। सबसे पहला क्या है हमारा, राजनीतिक सिद्धांत इतिहास के रूप में, political theory historical perspective. ठीक है, जॉर्ज सेवाइन नाम के विद्वान हैं, उन्होंने माना कि राजनीतिक सिद्धांत इतिहास है, कि political theory हिस्ट्री है, जो कुछ बीत चुका है हिस्ट्री के अंदर वही चीज़ें इसके अंदर भी होती आ रही हैं, लेकिन समस्त इतिहास राजनीतिक सिद्धांत नहीं है। मतलब पूरी हिस्ट्री political theory नहीं है, सिर्फ कुछ चीज़ें ही political theory मानी जाती हैं, ना ही समस्त राजनीतिक सिद्धांत हिस्ट्री है। कि मतलब इन्होंने बोला कि देखो राजनीतिक सिद्धांत को मैं इतिहास बता रहा हूँ, लेकिन सारी चीज़ें मिलाकर तो इतिहास राजनीति के अंदर नहीं आ सकती। हो सकता है किसी का इतिहास फैमिली से रिलेटेड गुजरा हो, किसी का इतिहास इकोनॉमिकल गुजरा हो, कुछ और बात हो, तो उसको तो हम पॉलिटिकल में नहीं डाल सकते हैं। तो इस उन्होंने बोला कि बस जो पॉलिटिकल बिहाफ पर हिस्ट्री है उसको ही हम राजनीतिक सिद्धांत की हिस्ट्री मानते हैं। ठीक है, राजनीति की परंपरा व असली रूप को समझने के लिए जो उनका ऐतिहासिक हो, अध्ययन होता है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। वो ऐसा बोलते हैं कि जिससे इतिहास से हमें कई विषय और अनुभवों की जानकारी भी मिल जाती है। ठीक है, आगे ये वाली बात ये समझाना चाह रहे हैं कि ऐतिहासिक अध्ययन इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि अब जैसे कि मान लो आपको कोई फिलोसफर पढ़ाया जाएगा, इनमें से ही ले लो, डेविड ईस्टन ले लो, मैंने बताया काफ़ी फेमस और आपको आगे तक पढ़ने हैं। डेविड ईस्टन के बारे में आपको आए कि इनके बारे में लिखो, अब आप क्या करोगे, इनकी हिस्ट्री जानोगे इनके बारे में कि भाई ये उस टाइम पे क्या थे, क्या करते थे, इनका पूरा नाम क्या था, पेरेंट्स का नाम क्या था, कहाँ जन्मे थे, कहाँ मरे थे, सारी चीज़ें आपको इसके अंदर लिखनी पड़ेंगी। तो वही वाली बात को जो हमारे सेवाइन है, जॉर्ज सेवाइन, वो ये बताना चाह रहे हैं कि किसी भी पर्सपेक्टिव को समझने के लिए हिस्टोरिकल बैकग्राउंड हमारा बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। ठीक है, आगे ये कि प्रोफेसर एल एस राठौर नाम के एक प्रोफेसर हैं, उन्होंने बोला कि मतलब शाश्वत रूप से महत्वपूर्ण व निर्देशात्मक मनुष्य की अनंत प्रगति में समकालीनता से अप्रत्यक्ष रूप से जुड़ा है। मतलब इंसान, सीधा सीधा बोला जाए तो भाई इंसान के ना पर्सपेक्टिव से, इंसान के ऑर्डर से, इन सब चीज़ों से राजनीतिक सिद्धांत जुड़ा हुआ है। आप जिस नज़रिए से इसको देखना चाहो देख सकते हो, लेकिन हिस्टोरिकल बैकग्राउंड डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, इतिहास पर ध्यान मत दो, ये कोई और से फिलोसफर बोलते हैं। वो कहते हैं कि राजनीतिक सिद्धांत के आनंद दोबारा कभी नहीं मिलेगा। आप इतिहास पर ध्यान मत दो, जो राजनीतिक सिद्धांत चलता जा रहा है या चलता आ रहा है उसको मज़े में लो, उसको एक, एक ऐसे करके लो जैसे कि मान लो आपका इंटरेस्टिंग जो सब्जेक्ट होगा, ठीक है, अब जैसे मान लो मैं पॉलिटिकल पढ़ाती हूँ, पॉलिटिकल की टीचर हूँ, मुझे इस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट था, मैंने इसको मज़े से पढ़ा, खूब इंटरेस्ट से पढ़ा, हर चीज़ को, हर चीज़ को पॉलिटिकल के नज़रिए से पढ़ा, तो आज मैं इसमें एक्सपीरियंस्ड हूँ। वही चीज़ हो सकता है कि आप सोशियोलॉजी में इंटरेस्टेड हो, इंग्लिश में इंटरेस्टेड हो, तो वो चीज़ के अंदर आप एक्सपर्ट होंगे। तो वही वाली चीज़ को कि ना इतिहास पे ध्यान दो, ना आधुनिक पे ध्यान दो, ना बीच के टाइम पे ध्यान दो। ध्यान देना है तो सिर्फ राजनीतिक सिद्धांत पे ध्यान दो, उसको हम किसी भी तरीके से समझ सकते हैं। इतिहास के रूप में राजनीतिक सिद्धांत उन विषयों को चुनौती भी देता है जो अपनी उपयोगिता खो देते हैं, जो अपनी पहचान को, अपने, अपने तरीकों को सबको खो देता है, हिस्ट्री उनको काफ़ी हेल्पफुल रहती है। ठीक है, जैसे राज्य एक दैवीय शक्ति का परिणाम है, राज्य जो है यहाँ पे राज्य का लिया गया है। एक बात और, मैं आपको जो एग्जाम्पल्स देती हूँ आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के, इसलिए देती हूँ ताकि आप लोगों को ना समझने में काफ़ी ईजी रहे। ठीक है, तो आप लोग इस बात पे फोकस किया करो कि मैम ने हमें कहाँ पर कौन सा एग्जाम्पल दिया था। इतिहास के रूप में राजनीतिक सिद्धांत इस विचार को संभाले रखता है कि न्याय, स्वतंत्रता, समानता और कर्तव्य जैसी संकल्पनाएँ जो होती हैं वो इतिहास में लगातार political theory के अध्ययन में एक सेंटर बन के रह गई हैं। पॉलिटिकल पढ़ने में न्याय, स्वतंत्रता, समानता और कर्तव्य, कर्तव्य होती हैं आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज, ऑब्लिगेशंस, ठीक है, तो उसके बिहाफ पर political theory को हमेशा से समझा गया है और इन्हीं चीज़ों को केंद्र बिंदु, सेंट्रल माना गया है। वो इसलिए क्योंकि प्लेटो के टाइम से, चलो प्लेटो तो फिर भी 300-400 ईसा पूर्व के थे, पहली शताब्दी से आज तक 21वीं शताब्दी तक पॉलिटिक्स के अंदर जिस चीज़ पे जोर दिया गया वो क्या था हमारा? न्याय, स्वतंत्रता, समानता और कर्तव्य। ठीक है, उसके अंदर राइट टू प्रॉपर्टी भी आता है, लेकिन अब ये चीज़ें नहीं देखी जाती हैं। ठीक है, आपका नेक्स्ट पॉइंट है राजनीतिक सिद्धांत दर्शन के रूप में। लियो स्ट्रास नाम के फिलोसफर थे, उन्होंने बोला राजनीतिक सिद्धांत को दर्शन के रूप में देखो, लेकिन राजनीतिक सिद्धांत दर्शन नहीं है, ना ही ये सारे दर्शन राजनीतिक दर्शन के अंदर आते हैं। मतलब सभी तरीके की फिलॉसफी पॉलिटिकल फिलॉसफी में नहीं आती है। जाहिर है कोई साइंटिफिक फिलॉसफी होगी, कोई हिस्टोरिकल फिलॉसफी होगी, कोई केमिस्ट्री फिलॉसफी, कोई साइकोलॉजी फिलॉसफी, हर तरीके की अलग अलग फिलॉसफी होती है। तो उन्होंने बोला फिलोसफिकल तौर पे देखो, लेकिन सब चीज़ें फिलॉसफी पॉलिटिकल फिलॉसफी में नहीं आती हैं। ठीक है, कांट जो है उन्होंने बोला, उन्होंने तीन प्रश्नों को सामने रखा। वो क्या थे कि मैं क्या जान सकता हूँ, मुझे क्या करना पड़ेगा और मैं किसकी आशा कर सकता हूँ। फिलॉसफी इसी बिहाफ पर लिखी जाती है। फिलॉसफी किसी चीज़ की आप लिखने बैठोगे, आप ये लिखोगे कि मैं इसके अंदर क्या जान सकता हूँ या क्या जान सकती हूँ, ये टॉपिक मुझे दे दिया गया। ठीक है, दूसरी चीज़ कि मुझे इसमें क्या करना पड़ेगा कि मैं इसको और अच्छे से जान सकूँ। तीसरी चीज़ कि मैं किसकी आशा कर सकता हूँ, कि मतलब कि मुझे इसको और डीपली समझने के लिए मैं और किसकी आशा करूँ, किसके, किसको ध्यान में रखूँ कि भाई तू मुझे समझा दे या मैं इसको आगे बढ़ा सकूँ। इन तीन चीज़ों के बगैर दर्शन मतलब फिलॉसफी अस्तित्व में नहीं है, रियलिटी में नहीं है। जैसा भविष्य पर नज़र रखे बिना वर्तमान कभी भी कायम नहीं हो सकता, कोई भी वर्तमान अपने अतीत के बगैर कायम नहीं हो सकता। जैसे भविष्य या मतलब क्या बोला गया कि अगर आप अपने फ्यूचर के बारे में नहीं सोचोगे कि आगे चल के मुझे डॉक्टर बनना है, पॉलिटिकल साइंटिस्ट बनना है, नेता बनना है या फिर एलएलबी करना है, जो भी करना है, जैसे पॉलिटिकल की स्टूडेंट हो आप तो इसी बिहाफ पे, ठीक है, तो आप जब तक वर्तमान में, प्रेजेंट में उस चीज़ को नहीं पढ़ोगे जो आपके फ्यूचर में काम आएगी, वैसे ही वर्तमान को कभी-कभी समझने के लिए कि भाई पास्ट में मैं क्या था, वर्तमान में, प्रेजेंट में मैं क्या हुआ और फ्यूचर में मैं क्या हो सकता हूँ, वो चीज़ें फिलॉसफी हमें दिखाती है।
तीसरा पॉइंट है राजनीतिक सिद्धांत एक विज्ञान के रूप में, साइंस के रूप में बोली जा रही है। साइंस के रूप में जो है विचारक मानते हैं वो जॉर्ज कैटलिन है, डेविड ईस्टन है, रॉबर्ट डेहल है। ये सारे साइंटिफिक पर्सपेक्टिव माने जाते हैं, मतलब political theory को साइंटिफिक तौर पे देखते हैं। इनका ये मानना है कि सिद्धांत जो होती है ना, विज्ञान राजनीतिक सिद्धांत नहीं है, ठीक उसी तरीके से राजनीतिक सिद्धांत विज्ञान नहीं है। मतलब इन्होंने बोला पॉलिटिकल साइंस के आगे साइंस लगाया गया है, लेकिन साइंस और पॉलिटिकल साइंस में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। ये विद्वान जो है राजनीतिक सिद्धांत को भौतिकी और रसायनी इन्हीं सभी तरीके से एक विज्ञान नहीं मानते हैं। वो कहते हैं पॉलिटिकल साइंस के अंदर केमिकल्स, रिएक्शंस वगैरह नहीं होते हैं, इसके अंदर सिर्फ थ्योरी थ्योरी होती है, तो हम इसको साइंस के तौर पे नहीं मानते हैं। इस पर बहुत वाद विवाद भी चले थे इस बेस पे कि पॉलिटिकल साइंस के आगे से साइंस हटाओ, क्योंकि सिर्फ पॉलिटिकल रखो, ठीक है। अब कैसा लगेगा कि अगर आप मुझे बोले मैम मैं पॉलिटिकल की, अरे भाई पॉलिटिकल क्या मैम, पॉलिटिकल सब्जेक्ट है ना, तो वो वाली बात इसलिए ये नहीं हटाया गया। इन्होंने बोला पॉलिटिकल साइंस, पॉलिटिकल को विज्ञान के रूप में, थ्योरी के रूप में अच्छे से पढ़ने के लिए हमने पॉलिटिकल साइंस नाम रखा है, इसको हम साइंस में इंक्लूड नहीं कर रहे हैं। और ऑब्वियसली बात है, साइंस के अंदर फॉर्मूले हैं, प्रैक्टिकल्स हैं, सब कुछ है, लेकिन पॉलिटिकल साइंस में ये सब कुछ नहीं होता है, ठीक है। राजनीतिक सिद्धांत के जो कार्य हैं पहले हम वो देखते हैं अच्छे से। राजनीतिक सिद्धांत के कार्यों को दो लोगों ने अच्छे से बताने की कोशिश करी है। डेविड हेल्ड बोलते हैं, क्या बोलते हैं वो डेविड हेल्ड कि महत्वपूर्ण राजनीतिक परिवर्तनों को पहचान कर उसके परस्पर संबंधों की व्याख्या करना ही राजनीतिक सिद्धांत का काम है। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को जानने के बाद उसके अंदर चेंजेस करना या फिर उसको अच्छे से देखना ही और उसके अंदर आपस में रिलेशन बनाना या कोऑर्डिनेशन करना ही राजनीतिक सिद्धांत का काम है। दूसरी चीज़ क्या बोलते हैं, यही कि सिद्धांतिक ढांचे या अनुसंधान को अधिक विश्वसनीय बनाना, मतलब कि जो हमारे थियोरिकल स्ट्रक्चर होते हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा एक भरोसे करने वाली चीज़ बनाना। दूसरे रोल्स क्या बोलते हैं कि मानव के अस्तित्व को समझने के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट साधन है political theory. और दूसरी चीज़ क्या बोलते हैं कि राजनीतिक सिद्धांत का प्रयोग अन्वेक्षी, व्यंग्यात्मक, आसानी से ग्रहण करने वाले होना, करने वाला होना ज़रूरी है कि किसी भी चीज़ को, किसी भी पर्सपेक्टिव को आप बहुत ईजिली समझ सको। पॉलिटिकल थ्योरी का काम ये होता है, ठीक है। तीसरी चीज़ ये क्या बोलते हैं कि राजनीतिक सिद्धांत एक समुदाय विशेष स्वयं बोध को व्यक्त, स्वयं बोध को व्यक्त करने का साधन है कि किसी एक समुदाय को बताने का, अच्छे से रिप्रेजेंट करने का, अच्छे से उसको समझाने का काफ़ी हेल्पफुल साधन माना जाता है, तो यही उसके कार्य हैं, ठीक है।
आगे है राजनीतिक सिद्धांत के महत्व। राजनीतिक सिद्धांत के महत्व में सी राइट मिजन बोलते हैं कि राजनीतिक सिद्धांत एक विचारधारा है जिसमें आरोप और प्रत्यारोप लगाए जाते हैं और इसमें मांगे उठती हैं और आलोचना की जाती है और नीतियाँ बनाई जाती हैं। कि ठीक है, एक चीज़ मैंने बना दी, मान लो मैंने लिखा political theory. Political theory में मुझे किसी एक वर्ड पर सर्च करनी है। अब उसका ऐसा तो नहीं है कि आप अगर कोई अच्छा काम कर रहे हो या किसी चीज़ पे काम कर रहे हो तो आपके क्रिटिसाइज़ करने वाले ना हो, आपके क्रिटिसाइज़ करने वाले आपके आलोचक होंगे ही होंगे। तो आपने उस पर्सपेक्टिव पे काम करना शुरू करा, उस नज़रिए से काम करना शुरू करा। उसके बाद क्या हुआ, धीरे धीरे आपके ऊपर आरोप भी लगने लगे, इसमें मांगे भी बढ़ने लगी, इसमें हो सकता है आपका कोई पार्टनर भी आए कि यार तू फेमस हो रहा है, मैं भी तेरे साथ काम करूँगा या करूँगी। फिर उसके साथ साथ आलोचनाएँ भी हुई और फिर उस पर पॉलिसीज़ भी बनाई गई हैं। वो ये वाली बात को समझाना चाह रहे हैं। दूसरी चीज़ वो ये समझाते हैं कि एक आचार नियम वाली आदर्श है जिसमें अलग-अलग लेवल्स पर इंसानों को और सिचुएशंस को और मूवमेंट्स को समझने के लिए पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं, गोल्स बनाए जाते हैं। ठीक है, तीसरी चीज़ इन्होंने ये बोली कि इसमें कार्यक्रम ऐसे शामिल होते हैं जिनमें साधन और साध्य को प्रकट किया जाता है, जिसमें हमारे चीज़ों को और हमारी चीज़ों को किस तरीके से हम चीज़ों से काम कर रहे हैं उन चीज़ों को भी सामने रखा जाता है। और चौथी चीज़ कि इनमें मनुष्य, समाज और इतिहास से जुड़े बहुत सारे पर्सपेक्टिव शामिल होते हैं, सिद्धांत शामिल होते हैं, जिनके माध्यम से हम यो ये समझ सकते हैं कि हमें कैसे बनना चाहिए, कैसे काम करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। ठीक है, ये थे हमारे सी राइट मिड्स के पर्सपेक्टिव्स, मतलब कि उनके अनुसार वो कि हमारे इस राजनीतिक सिद्धांत की इम्पोर्टेंस क्या है। ठीक है, अब इसके बाद एक बात और यहाँ पर आ जाती है कि अपनी जो हमारी मतलब राजनीतिक विज्ञान है उसका एकीकरण, सामंजस्यकरण, पूर्व कथन, शोध विभाजन, इन सभी को मिलाकर राजनीतिक सिद्धांत पर आरक्षित रहते हैं कि मतलब हमारा एक तरीके से एक लाइन बनाना, लाइन बनाने के बाद उसमें से हम देखो पांच लोग हैं, ठीक है, मैं लीडर हूँ और पांच लोग हैं। अब मेरे पीछे जो बाकी के चार बच्चे हैं या चार लोग हैं, उन लोग अगर उनमें से कोई एक भी हिलेगा तो मेरे पास सिर्फ तीन बच्चे बचेंगे और मेरी लाइन हिल जाएगी। तो उन लोगों में आपस में मुझे कोऑर्डिनेशन कैसे बनाना है वो चीज़ भी ध्यान में रखना, उन सभी के पर्सपेक्टिव्स को सुनना, ऐसा नहीं कि किसी एक का सुनूँ मैं किसी एक को लीडर बना दूँ, और अगर बनाऊँ भी तो उनमें भी सबके पर्सपेक्टिव को सुनना, उसके बाद उनको एनालाइज करना, देन काम करना, वो हमारी पॉलिटिकल सिद्धांत की इम्पोर्टेंस में मानी जाती है। डेविड ईस्टन बोलते हैं कि राजनीतिक सिद्धांत की अवधारणात्मक विचारबद्धता के संबंध में वो ये वाली बात लिख देते हैं कि राजनीतिक सिद्धांत तथ्य के संग्रह और शोध की प्रेरणा प्रदान करता है और उसे दिशा प्रदान करता है। पहली बात तो उन्होंने बोली कि राजनीतिक सिद्धांत फैक्ट्स पर डिपेंड है, उसके बाद ही उसमें आगे वो प्रदान करता है प्रेरणाएं और फिर आगे काम चलता है। ठीक है, ये चीज़ याद रखना, political theory facts and values के बगैर अधूरी है। अधूरी क्या है, है ही नहीं।
दूसरी चीज़ डेविड ईस्टन बोलते हैं कि वो एक चलने के रूप में पर्यवेक्षित तथ्यों का चयन करने के लिए उपयोगी रहते हैं। ये न मात्र एक दिशा सूचक की भांति दिशा निर्देशन करते हैं, बल्कि मापक के रूप में किसी विशेष समय में विज्ञान द्वारा प्राप्त विकास की अवस्था पर प्रकाश डालते हैं। मतलब कि एक बार थ्योरी लिखने के बाद ही उसको रख नहीं देते हैं, उसको और भी नज़रिए से लेफ्ट राइट ईस्ट वेस्ट सब तरीके से देखने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तीसरी चौथी चीज़ ये बोलते हैं कि इसमें विद्यमान लोचशीलता नए संकलित तथ्यों को सिद्धांत के रूप में बदल देती है। ठीक है, हेंस प्रूफ डेविड ईस्टन बस यही वाली बात को अच्छे से डिफाइन करना चाह रहे हैं। रॉबर्ट डहल क्या बोलते हैं कि रॉबर्ट डहल बोलते हैं कि कुछ अन्य प्रमुख कार्य भी राजनीतिक सिद्धांत के अंदर आते हैं। मतलब महत्व ले लो या कार्य ले लो, एक ही बात है, जो राजनीतिक दृष्टि से शासन व्यवस्थाओं को औचित्य प्रदान करते हैं या राजनीतिक कार्य, मनोविज्ञान कार्य और नैतिक कार्य, इन सभी पर ध्यान देते हैं। कि मतलब political theory के अंदर ये बोलते हैं कि सिर्फ पॉलिटिकल काम ही नहीं काम आते, इसमें साइकोलॉजिकल, फिलोसफिकल, मॉरल सभी तरीके के कामों पर, इम्पोर्टेंस पर ध्यान देना ज़रूरी है। ठीक है स्टूडेंट, आपकी जो what is political theory थी वो मैंने ख़त्म करा दी है। ख़त्म नहीं हुआ है, इसके आगे के दो टॉपिक्स और बचते हैं, आपकी विचारधाराएं और अवधारणाएं, वो हम नेक्स्ट क्लास में प्रासंगिकता के साथ कर लेंगे। ठीक है, मैंने आपको इसको पार्ट्स में इसलिए करके बताया ताकि आपको समझने में भी आसानी रहे और जो ज़्यादा प्रॉब्लम्स वगैरह आए तो वो classes के हिसाब से ही सॉल्व हो जाए। अगर एक साथ मैं क्लास बना दूँ, एक बड़ी क्लास बना दूँ, तो वो काफ़ी प्रॉब्लम हो जाएगा, आपको समझने में भी आसानी नहीं रहेगी। I hope आप लोगों को कोई भी डाउट नहीं रहा हो। मैंने आपको बता दिया क्लास के बीच में कि अगर कोई डाउट है तो आप टेलीग्राम लिंक ज्वाइन करके वहाँ से हमें पर्सनल मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पे अपना डाउट शेयर करें। और अगर क्लास के रिगार्डिंग या कोई और पर्सपेक्टिव है आपका तो आप हमें कमेंट बॉक्स या Telegram Channel पे बता सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.